दोस्तों, ये एक सायरत वीएम भाई का कमेंट आया है, लिखा है, हमारी गाय एक केजी दूध निकालते ही दूध चढ़ा जाती है, क्या करें? तो दोस्तों, ऐसी आजकल बहुत से पशुओं में समस्या देखने को आ रही है कि उनकी भैंस थोड़ा सा दूध देती है और बाकी चुरा लेती है, वापस चढ़ा जाती है, या तो फिर लात मारने लगती है, या तो फिर आनाकानी करने लगती है, दूध देने में इधर उधर भागने लगती है, या तो फिर पावसती ही नहीं है, या फिर बच्चे को नहीं लगाती है, कुल मिला के दूध पूरा नहीं देती है। तो समस्या बहुत ही चिंताजनक है, लेकिन आप चिंता ना करें। शीशपाल मलिक है तो don't worry, tension नहीं लेने का। पशुओं की हर समस्या, हर बीमारी का इलाज अपने पास है। तो जो ये पशुओं की दूध चुराने वाली या कम दूध देने वाली, लात मारने वाली या ना पोसने वाली समस्या है, उसका पूरा पक्का इलाज आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today Farming Zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्मिंग व पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए जिन मेरे भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर लें।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों, अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि वो कमेंट मैंने पढ़ के सुनाया, उस भाई की जो भैंस है वो थोड़ा सा एक किलो के लगभग दूध देती है और फिर वापस चढ़ा जाती है, यानी दूध चुरा लेती है। तो दोस्तों, इस समस्या का भी पूरा समाधान आज की वीडियो में बताऊंगा। इसके अलावा जो पशु गाय भैंसे लात मारती है या तो दूध देते समय आनाकानी करने लगती है, या तो आप पशुओं को कहीं दूर से खरीद कर गाड़ी में लेकर आते हैं और वो आपके घर पर आकर दूध नहीं देते हैं, या तो फिर किसी पशु का बच्चा मर जाता है और फिर वो दूध नहीं देता है, लात मारती है या फिर दूध चुराने लगती है, या तो फिर आनाकानी करने लगती है। तो इन सभी समस्याओं का समाधान तो इस वीडियो में मिलेगा ही। साथ में जो मैं दवाई आज आपको बताऊंगा इस बीमारी के लिए, उससे आपके पशुओं का दूध भी बढ़ेगा, उनकी भूख भी बढ़ेगी और जो लीवर संबंधी कुछ प्रॉब्लम होती है, दिक्कतें होती है, उन सब को भी कंट्रोल किया जा सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो आप पशु बाहर से बहुत दूर से खरीद कर लाते हैं गाड़ी में, तो वो लंबी दूरी से आने के कारण स्ट्रेस में आ जाते हैं और दूध नहीं देते हैं, या तो फिर दूध चुराने लगते हैं, या तो फिर दूध देने में आनाकानी करने लगते हैं या लात मारने लगते हैं। तो ऐसे पशुओं के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, जब भी आप पशुओं को ख़रीद कर लाते हैं तो उसको गाड़ी में लाने से आधा घंटा पहले कोई भी सर दर्द की या कोई भी दूसरे दर्द की दवाएं जैसे डाइक्लोविन प्लस है या फिर डिस्प्रिन है या तो फिर कॉमन की जो गोलियां हैं जो कि सर दर्द में हम लेते हैं या सर्दी को दूर करने के लिए लेते हैं, जो कि इंसानों वाली दवाइयाँ होती हैं, इंसानों वाली गोलियाँ होती हैं, वो आप तीन से चार गोली अपने पशु को गाड़ी में चढ़ाने से आधा घंटा पहले दे दीजिए। तो जो भी आपके पशु लंबा सफ़र करके गाड़ी में आपके घर पर आएंगे उनमें स्ट्रेस की प्रॉब्लम नहीं होगी, और स्ट्रेस की प्रॉब्लम नहीं होगी तो वो दूध देने में आनाकानी नहीं करेंगे, लात नहीं मारेंगे और दूध भी नहीं चुराएंगे। तो दोस्तों ये तो थी एक नॉर्मल बात। तो दूसरा, जो भी आपके पशुओं में ये लात मारने वाली या दूध चढ़ाने वाली या दूध चुराने वाली प्रॉब्लम है या फिर दूध देते समय जो आनाकानी करती हैं पशु, उनके लिए आपने क्या करना है, ये आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये है डोजलीव फोर्ट जो कि लिक्विड फॉर्म में आता है, ये केरस कंपनी का है। तो ये दोस्तों आपने अपने पशु को देना है, कितना देना है, ये रोज़ का आपने 50 एम एल सुबह देना है और 50 एम एल शाम को देना है, लगातार 10 दिन तक देना है। ये ना समझे कि एक दो दिन दे दिया और प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, नहीं, लगातार आपने 10 दिन तक 50 एम एल सुबह 50 एम एल शाम को देना है। ये क्या करता है दोस्तों, जो पशु लंबे सफ़र के कारण स्ट्रेस में चले जाते हैं या फिर उनको बुखार वगैरह हो जाता है थोड़ा बहुत, या फिर दूध देने में आनाकानी करने लगते हैं, उन सभी दिक्कतों को ये कंट्रोल करता है और आपके पशु पूरी तरह से दूध देने लगते हैं। तो आपके पशुओं की स्ट्रेस को ये ख़त्म करता है। इसके अलावा ये आपके पशुओं की भूख बढ़ाता है। भूख बढ़ेगी तो पशु अच्छा खाएगा, अच्छा खाएगा तो दूध भी अच्छा देगा। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक और ख़ास बात आपको बता दूं कि जो सर्दियों में पशु ठंड के कारण पानी बहुत कम पीते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि उनको पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिलाए। ठंडा पानी है तो थोड़ा सा उनको गर्म करके पिलाए, या तो फिर ताज़ा जो ट्यूबवेल वगैरह का पानी होता है वो पिलाए, क्योंकि दोस्तों पानी पशु कम पीते हैं तो भी दूध कम देते हैं, तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाइए और ज़्यादा से ज़्यादा दूध लीजिए। इसके अलावा दोस्तों जो ये डोजलिव फोर्ट लिक्विड है, ये आपके पशु में जो कुछ लीवर संबंधी प्रॉब्लम हो जाती है उनको भी दूर करता है।
और लीवर की बात चली है तो दोस्तों मैं बता दूं कि सबसे पहले आपका पशु जब ताज़ा ब्याता है तो ब्याने के 20-21 दिन बाद आप उसको डीवार्मिंग ज़रूर कर ले, उसके पेट में जो कीड़े हैं उनकी सफाई ज़रूर कर ले। जो सामने आप ये जो कुछ दवाइयाँ देख रहे हैं इनमें से कोई एक सुबह खाली पेट दे दीजिए, एक ही दिन देनी है और आपके पशु के पेट के कीड़ों की सफाई हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों कुछ पशु इस कारण से भी दूध नहीं दे पाते हैं, दूध देने में आनाकानी करते हैं कि उनके पेट में कीड़े रहते हैं। तो सबसे पहले डीवार्मिंग ज़रूरी है और डीवार्मिंग के बाद 10 दिन 100 एम एल रोज़ का लीवर टॉनिक भी देना ज़रूरी होता है। सामने जो आप लीवर टोन देख रहे हैं इनमें से कोई एक दे दीजिए लगातार 10 दिन रोज़ का 100 एम एल। तो दोस्तों एक तो हो गया ये डोजली फोर्ट, दूसरे आपने क्या करना है गैलेक्टिन बोलस जो कि आप सामने देख रहे हैं हिमालय कंपनी की है और ये पूर्ण रूप से आयुर्वेदिक है। तो इसमें चार चार गोली के पत्ते आते हैं जो कि 10 दिन का कोर्स है, ये 10 दिन तक चलेगा। तो ये दो बोलस आपने सुबह देनी है, दो बोलस शाम को देनी है, लगातार 10 दिन तक देनी है। और अगर ज़्यादा ही आपके पशु प्रॉब्लम कर रहे हैं, ज़्यादा दिक्कत कर रहे हैं तो पहले दो दिन तक चार गोली सुबह और चार गोली शाम को दे दीजिए। पहले दो ही दिन चार चार देनी है, उसके बाद दो गोली सुबह दो गोली शाम को दस दिन लगातार देनी है। तो दोस्तों इससे आपके पशुओं की जो ये दूध चुराने वाली, लात मारने वाली या दूध चढ़ाने वाली प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी समस्या पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी पर अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, उसका पूरा हंड्रेड परसेंट इलाज बताऊंगा। तो दोस्तों जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना है, जल्द ही मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।